आपको समझ नहीं आ रहा है कि अपना angel Number निकालते कैसे हैं, तो ये वीडियो आपके लिए है। या फिर आप उन लोगों में से हैं जिनका angel Number लास्ट में फाइव आ रहा है, बहुत कंफ्यूजन है, भाई फाइव नंबर तो लिख ही नहीं सकते, तो क्या करना है। आप लोगों के लिए भी ये वीडियो बहुत ज़रूरी है क्योंकि इसमें मैं क्लियर करने वाली हूँ आपको क्या करना है, कैसे करना है, कैसे माइनस या प्लस करना है। चाहे आप मेल हैं या फीमेल हैं, आपको किस तरह से अपने angel Number में अगर फाइव आ रहा है लास्ट में तो उसमें कैसे ऐड करना है या फिर माइनस करना है, सब कुछ बताने वाली हूँ। इसके अलावा अगर आपको अपनी लाइफ में बहुत सारी अपॉर्चुनिटी चाहिए या फिर आप जानना चाहते हैं अपने जन्म का उद्देश्य, किस उद्देश्य से आप इस धरती पर आए हैं, आप अपना angel Number जब डेली रेगुलर लिखना शुरू कर देते हैं और उससे जो भी कहते हैं वो चीज़ें होने लगती हैं। अब आप लोग परेशान हो जाते हैं, एक दिन लिखते हैं और चाहते हैं कि तुरंत से चीज़ें नहीं हुई, चलो भाई कमेंट बॉक्स में भर दो नेगेटिविटी। ऐसे करने से मुझे कुछ नहीं होगा। वो जो भी आप लिख रहे हो वो भी आपकी लाइफ में रिटर्न होके जाता है, क्योंकि कमेंट में आपने जितना भी लिखा है वो जितने लोग आते हैं पढ़ते हैं उतनी ही नेगेटिविटी आपकी लाइफ में आकर्षित होती है। प्लीज़ ऐसा ना कीजिए किसी के भी कमेंट में, या फिर अपने कॉपी या डायरी में भी आप कुछ नेगेटिव लिखते हैं तो ना लिखा कीजिए, वो चीज़ें आपकी लाइफ में मैनिफेस्ट होने लगती हैं। तो जब भी कुछ लिखना हो ना तो अच्छा लिखा कीजिए। आप किसी के लिए ये भी नहीं लिख सकते हैं कि उसका कुछ बुरा हो जाए, वो मेरा दुश्मन है, ये है वो है। प्लीज़ आप लोग ऐसा मत कीजिए, नेगेटिविटी से बचिए, क्योंकि जब तक आप ऐसा करते रहेंगे, आप चाहे कितनी भी टेक्निक फॉलो कर लीजिए, कोई भी रिचुअल कर लीजिए, angel Number लिख लीजिए, आपके साथ कुछ भी अच्छा नहीं होगा, क्योंकि आप कर रहे हो अच्छे के लिए लेकिन बोल रहे हो गलत। तो जब सारी चीज़ें एक साथ एक जैसी वाइब्रेशन में आएंगी तब आप अपनी लाइफ में अच्छी चीज़ों को आकर्षित कर पाएंगे। आई होप कि आपके समझ में आया angel Number से आपको क्या-क्या मिल सकता है। तो आप अपनी लाइफ में जो भी चाहते हैं, अपनी ज़िंदगी जिस तरह से चाहते हैं, ये angel Number आपको उस तरह की लाइफ डिज़ाइन करके देगा। क्या ये सच है? हंड्रेड परसेंट सच है। आप किसी भी numerologist से पूछेंगे वो यही बोलेगा कि हाँ ये सच है, क्योंकि हम सबकी लाइफ में नंबर का बहुत बड़ा रोल होता है। चाहे आप जानते हो या फिर आप अनजाने हो, अनजाने में गलतियां कर रहे हो, नंबर अपना काम करते रहता है। किस तरह से नंबर्स हमारी लाइफ में काम करते हैं, आपका फ़ोन नंबर से लेके आपका डेट ऑफ बर्थ, आप किस साल में पैदा हुए हैं, सब कुछ आपको एनर्जी देते रहता है। अब अगर आप अपनी लाइफ में जितनी भी नेगेटिविटी है उसी में फंसे रहेंगे तो डेफिनेटली आपके लिए हर चीज़ नेगेटिव काम करेगा। तो आई होप कि आज से आप लोग समझ पाएंगे और अपनी लाइफ में ज़्यादा से ज़्यादा पॉजिटिविटी मैनिफेस्ट कर पाएंगे। अब आपको क्या करना है, आपको उठा लेना है अपनी डायरी या फिर कॉपी और एक पेन ले लेना है। और यहाँ ध्यान दीजिएगा, देखिए मैं बार बार इसलिए बोल रही हूँ ना क्योंकि अब मैं आप लोगों को कमेंट में आपका angel number कैलकुलेट करके बताने वाली नहीं हूँ, इसलिए ध्यान से देखिएगा। मैं भी ध्यान से ही बता रही हूँ, मैं भी नहीं चाहती मुझसे भी कोई गलती हो। तो यहाँ आपको अपना जन्म तारीख नहीं लेना है, ठीक है। जिस दिन आप इस दुनिया में आए हैं उस डेट से आपको कोई मतलब नहीं है, उस महीने से आपको कोई मतलब नहीं है, आपको मतलब है उस साल से जिस साल में आप इस दुनिया में आए हैं, ठीक है। आप 1999 में आए हैं, आप 2000 में आए हैं, आप 2008 में आए हैं, आप 1986 में आए हैं, आप जब भी आए हैं उस साल को आपको ले लेना है। और यहाँ मैं लेने वाली हूँ 1991, ठीक है, 1991। और ये मुझे इंस्टाग्राम पर आया था मैसेज, मेरे कोई सब्सक्राइबर हैं, उनका ये ईयर है, तो चलिए इसी को कैलकुलेट करके देख लेते हैं। बाकी आप ध्यान से देखना और इसी तरह से आप लोगों को भी करना होगा। तो जैसा कि आप सभी को स्क्रीन पर दिख रहा है, मैंने ले लिया है 1991। अब यहाँ पे हमें क्या करना है, इसे प्लस कर देना है, क्योंकि कभी भी angel number डबल डिजिट का नहीं होता है, इसलिए हमें तब तक इसे प्लस करना होगा जब तक ये एक angel number सिंगल निकल के ना आ जाए। तो यहाँ पे हो गया one plus nine plus nine plus one is equal to twenty, बीस आया है। अब अगर हम बीस को जोड़ते हैं तो ज़ीरो और टू कितना होगा, टू ही आएगा। तो ये आ गया आपका लास्ट डिजिट आपके साल से, यानी आप जिस साल में जन्मे हैं उस साल का लास्ट डिजिट आपको मिल गया है, लेकिन ये आपका angel number नहीं है। सबसे पहले मैंने फीमेल का बताया है, तो जब आपका लास्ट नंबर दो आया है और आप हैं फीमेल, तो आप उस लास्ट डिजिट में और चार नंबर ऐड करेंगी और अब हो जाएगा आपका angel Number. तो यहाँ पे आपने चार जब ऐड किया तो दो और चार कितना हुआ, छः, और यही है आपका angel Number. अब अगर हम बात करें कि अगर आप फीमेल हैं और आपका यही नंबर डबल डिजिट में आया है, जैसे लास्ट का नंबर दो की जगह बीस आया है, तो क्या करेंगी आप, ज़ीरो का तो वैसे भी मान्य नहीं है तो ज़ीरो हटा देंगी और दो के साथ चार को जोड़ लेंगी और फिर से आपका नंबर छः हो गया। चलिए अब ज़ीरो की जगह कोई और नंबर लेते हैं। अब आपका बीस नहीं बल्कि चौबीस आया है लास्ट में, ठीक है। तो आपको क्या करना है, फिर से एक बार कैलकुलेट कर लेना है, दो और चार छः, और फिर उस छः में आपको चार नंबर फिर से ऐड करना है, तो चार और छः दस, और दस जब आया है तो फिर से आप ज़ीरो को हटाएंगी और वन हो गया आपका angel number. I hope कि आपके समझ में आया होगा। और इसी तरह से जितनी भी फीमेल हैं उनका angel Number इसी तरह से कैलकुलेट करके निकाला जाता है। तो I hope कि आपके समझ में आ गया। अब आप किसी भी साल में जन्मे हो, आप अपना angel Number बहुत आसानी से निकाल सकती हैं।
अब यही हम बात करें मेल की, सेम यही नंबर, तो फिर से आपको वैसे ही प्लस कर लेना है। One plus nine plus nine plus one is equal to twenty. Twenty को फिर से हमने प्लस किया, आया टू। अब अगर आप मेल हैं तो आपका कैलकुलेशन यहाँ से हो जाएगा चेंज। आपका जो रिमाइंडर आया है टू आया है, जिसे शेष नंबर हम कहते हैं हिंदी में, उसे माइनस कर लेना है इलेवन से, ठीक है। आपका कितना भी नंबर आए लास्ट का, उसे ग्यारह से घटा लेना है। आप लोग अच्छे से समझिएगा, क्योंकि अब मैं आप लोगों को कैलकुलेट करके नहीं बताने वाली हूँ, चाहे इंस्टाग्राम पे चाहे कमेंट बॉक्स में, इसलिए ध्यान से देखिएगा। और हाँ, अगर आप लोगों को समझ नहीं आता है तो आपकी फैमिली में कोई तो होगा जो आपके नंबर का कैलकुलेशन कर दे, तो प्लीज़ आप उन लोगों से करवा लिया कीजिए। गाइस, मेरे पास टाइम नहीं होता है तो सॉरी। इन लोगों को समझ नहीं आता है, आप किसी से भी ये वीडियो दिखाइए और करा लीजिए और अपना एंजल नंबर यूज़ कीजिए। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, जो आपका दो नंबर आया था उसे ग्यारह से घटा लेना है और अब जो लास्ट का अंक आया है वही हुआ आपका एंजल नंबर। तो यहाँ पे क्या आया है, नाइन, और नाइन हो गया आपका एंजल नंबर अगर आप मेल हैं। एक और मैंने लिया है साल जो कि है उन्नीस सौ छियासी, क्योंकि बहुत लोगों को कन्फ्यूज़न थी कि जिनका एंजल नंबर लास्ट में फाइव आ रहा है वो लोग क्या करें। तो जैसा कि आप देख सकते हैं उन्नीस सौ छियासी लिया है मैंने, इसे मैंने जोड़ा है, आया है चौबीस, चौबीस को फिर से मैंने जोड़ा, लास्ट में आया छः। अब छः में मैंने चार जोड़ दिया, अगर आप फीमेल हैं तो आपका आया है लास्ट डिजिट टेन यानी दस। अब दस को हम फिर से जोड़ेंगे, सिंगल करेंगे तो ये हो जाएगा एक और ये होगा आपका एंजल नंबर। और यहीं पर हम मेल का कैलकुलेशन करते हैं, तो चलिए पहले करके दिखाती हूँ। तो फिर से हमने इसे कैलकुलेट किया, लास्ट का आया है चौबीस, चौबीस को भी हम ऐड करेंगे तो दो प्लस चार इज इक्वल टू छः और छः हो गया आपका लास्ट का डिजिट। अब इसके अंदर आपको सेम काम करना है, ग्यारह में से घटा लेना है छः को, जो भी आपका लास्ट का नंबर आएगा उसे ग्यारह से आपको माइनस कर लेना है। तो हमने लिया ग्यारह और ग्यारह से छः को माइनस कर लिया तो हमें मिला है एंजल नंबर फाइव। जिसको भी अपना एंजल नंबर फाइव मिल रहा है वो लोग प्लीज़ आप फाइव मत लिखिएगा। अगर आप मेल हैं तो इस फाइव नंबर को टू मानेंगे, ठीक है, और टू ही लिखेंगे अपने हाथ के ऊपर। और अब बात कर लेते हैं महिलाओं की। अगर आप फीमेल हैं और आपका एंजल नंबर आ रहा है फाइव, ठीक है, पूरा आपने कैलकुलेट कर लिया और लास्ट का जो नंबर आया है आपका वो है फाइव, तो आपको इसे फाइव नहीं लिखना है, आपको लिखना है एट।
जिन लोगों का 5 नंबर आएगा, अगर आप फीमेल हैं तो उसे 8 समझेंगी, अगर आप मेल हैं तो उसे 2 समझेंगे। और एक बार फिर से बोलना चाहूँगी गाइस, अगर आप लोग उन लोगों में से हैं जिन्हें बिल्कुल कैलकुलेशन नहीं आती है, तो आप अपने फैमिली मेम्बर में जो भी पर्सन है आपको लगता है कि ये बता सकता है, तो उस पर्सन से इस वीडियो को एक बार दिखाइए और वो जिस तरह से कैलकुलेट करके आपको बताए उस नंबर को आप अपने हाथ पर लिखना शुरू कर दीजिए। लिखना कैसे है आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा, ये मेरा हाथ है, मैंने ऐसे लिखा है। तो आपका जो भी एंजल नंबर आता है उसे यहीं पर लिखना है और उसके बाद सर्कल ज़रूर बनाना है। और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ कि आपको यहाँ पर ग्रीन कलर का मार्कर, स्केच पेन या फिर पेन यूज़ करना है, आपको दूसरा कोई कलर यूज़ नहीं करना। अब इस नंबर को लिख के आप अपनी जो भी इच्छा है, जो भी जानना है बोलो, ये आपकी लाइफ में उन चीज़ों को ज़रूर लेके आएगा। बहुत लोगों का सवाल होता है कितने दिनों तक लिखना है, तो आप लाइफ टाइम तक इसे लिखो, ये बहुत अच्छी चीज़ है। आई होप कि इस वीडियो से आप लोगों को बहुत सारा फ़ायदा मिले, आप लोग पूरी तरह से समझ पाएँ। आज की वीडियो में इतना ही, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक आप सभी मुझसे पर्सनली कनेक्ट होना चाहते हैं तो मेरी इंस्टाग्राम आईडी है skywing222, वहाँ फॉलो कर लीजिए और कनेक्ट हो जाइए मुझसे। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन कॉल पे प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिए। वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो जल्दी से लाइक कर दीजिए और अपना प्यारा प्यारा सा कमेंट देना बिल्कुल मत भूलिएगा। और फुल मून आने वाला है गाइस, तो बहुत सारी आप लोगों को वीडियोस मिलने वाली है, तो वेट कीजिए। तब तक आप सभी बहुत खुश रहिए, हेल्दी रहिए, पॉजिटिव रहिए, मुस्कुराते रहिए। God bless you and thanks for watching. Bye.